हलो एंड विलकम फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में हम सब्ट्रेक्शन की बात करेंगे लीबरा डेटाबेस पर हम सब्ट्रेक्शन कैसे करा सकते हैं आईए चलिए देख लेते हैं लीबरा डेटाबेस एक open source software है आप इसे download कर सकते हैं नेट से free of cost ठीक है Microsoft Office के जैसे ये काम करता है बिल्कुल वैसा ही software है सिर्फ ये Linux में प्रियोग होता है आप चाहे तो Windows में भी इसे चला सकते है यहाँ से जाता हूँ Start बटन पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पर सर्च कर लेता हूँ Libra तो यहाँ पर देखिए Libra Office Base आ रहा है Libra Office में बहुत सारे software आपको मिल जाते हैं यह सारे software आप देख सकते हैं यहाँ पर Libra Office Base हमें लेना है इसको open कर लेता हूँ यहाँ से मैं इसे next पर click करना है और हम इसे register नहीं कर रहा है finish पर click कर दीजे और इसे कोई नाम दे देता हूँ जैसे new database 3 ही रख देता हूँ मैं by default जो name आ रहा है अब यहाँ से design view में चला जाता हूँ यहाँ पर हमें कोई number देना जैसे माली जे मैं एक field ले लेता हूँ number 1 ठीक है फिर यहाँ पर जो दूसरी field ले लेगा वो number 2 ले लेता हूँ यह ले लिया हमने number और number 2 ठीक है इसे रख लेता हूँ number और इसे भी रख लेता हूँ number save कर लेता हूँ इसे table 1 के यह नाम से save कर लेता हूँ primary की नहीं assign की हमने एक id के नाम से उपर primary की आ जाएगी अब यह इस तरह से आ रहा है अब यहाँ पर इसे save कर लेता हूँ और फिर इसे close करता हूँ और यहाँ पर जब आएंगे तो यहाँ table 1 दिखाई देगा क्योंकि table 1 के नाम से तो हमने इसे बनाया था अब यहाँ पर कोई number देता हूँ जैसे माली जे 56 दे दिया 78 दे दिया फिर यहाँ पर 2 फिर यहाँ पर देता हूँ 45 और फिर यहाँ पर देता हूँ 79 फिर यहाँ पर ID 3 फिर यहाँ पर करता हूँ 56 और 78 इसी तरह से बहुत सरे number हम चाहे तो दे सकते हैं यहाँ 4 कर देता हूँ ID और यहाँ पर कर देता हूँ 1 और यहाँ पर कर देता हूँ 4 तो इस तरीके से यह 4 हमने IDs बना लिए हैं और 4 यहाँ पर अलग-अलग calculation के लिए number भी ले लिए हैं हमने अब हमें calculate करना है ठीक है अच्छा एक बात ध्यान दीजेगा कि हमने लिया हुआ है number तो क्या इसमें point में values हम enter कर पाएंगे चलिया यह देख लेते हैं यहाँ पर 45.6 तो यह लिख लिया हमने और यहाँ पर कर लिया 56.5 तो यहाँ पर देखिए जैसे ही मैं enter करके नीचे आऊँगा तो यह जो है whole number में परिवर्तित हो जाएगी change हो जाएगी इसका मतलब है कि आप जब number data type use करेंगे तो आप नहीं use कर सकते है decimal यहाँ से इसे close करते हैं तो आप देख पाएंगे आप कि यहाँ पर यह नंबर आ चुके हैं लेकिन हमें यहाँ पर इसका total चाहिए total कैसे calculate करेंगे आईए चलिए देख लेते हैं तो total calculate करने के लिए सबसे पहले इसे close कर देजी queries पर जाएगे और यहाँ design view में हमें query को ले लेना है तो यह design view में हम आ चुके हैं हम इस table को ले लेंगे ठीक है क्योंकि इस table के सारे हमें queries भी calculate करनी है तो यह ID ले लिए हमने limited quotes लगाना है square packet नहीं लगाना num1 यह इसमें पहली value हमारी जाके store होगी plus num2 चुके addition करवा रहा हूँ तो num2 इसमें दूसरी value जाके store होगी यह ध्यान रखिएगा कि double limited quotes जरूर लगाईएगा open करिए और close करिए अगर नहीं किया तो answer नहीं आने वाला है ठीक है यहाँ पर हमने addition करवा लिया है आप इसे मैं भी थोड़ी बढ़ा देता हूँ आप देख भी सकते हैं यह रिखिए यह इस तरह से ठीक है अब यहाँ पर num1 minus num2 करेंगे ठीक है तो यहाँ पर num1 minus num2 करिएगा तो यहाँ पर doubleted quotes में आपको लिखना है ठीक है यहाँ पर doubleted quotes में इसे लिख लिया आपने और यहाँ से इसे drag करके और size को बढ़ा लीजिए ओके यहाँ से इसको भी doubleted quotes में कर देता हूँ क्योंकि बिना doubleted quotes के यह चलेगा नहीं तो यह हमने कर लिया अब यहाँ पर इस field को क्या नाम देना चाहता हूँ आलियास में हमें वो दे देना है ठीक है आलियास में मैं लिख देता हूँ addition ठीक है यहाँ लिखता हूँ addition हम यहाँ पर addition करवा रहे हैं और यहाँ पर क्या करवा रहे हैं subtraction करवा रहा हैं तो यहां लिख देता हूँ subtraction ओके तो यह दोनों ही एक साथ हम करके देख रहा है और यहाँ पर view पर करेंगे click यह query one नाम आ रहा है हम यहाँ पर addition and subtraction दे देते हैं addition ओके तो यह addition and subtraction दे दिया और यहाँ पर हमें इसे save भी कर लेना है और close भी कर देना है तो save तो पहले ही कर चुके हैं आप close कर दिया हमने अब यहाँ पर double click करेंगे तो आप देख पाएंगे कि यहाँ पर addition और subtraction दोनों ही होके आ रहा है यह देखिए इन दोनों का number और number का addition यहाँ पर है subtraction यहाँ पर है यहाँ से new पर जाकरके और new database लेंगे और यहाँ से next पर जाएंगे और इसे register तो यहाँ से finish पर कर देंगे click इसे भी save कर देते हैं new database 4 के नाम से save हो रहा है यहाँ पर create table पर जाएंगे अब यहाँ पर table बना लेते हैं यहाँ पर करते हैं number 1 same वही चीज, और फिर यहाँ पर number 2, ठीक है यह कर लिया हमने और इस बार हमें क्या करना है, इस बार हमें decimal में भी values enter कर भाएं ऐसी ब्योस्था में चाहिए, तो हमें क्या करना है यहाँ पर, यहाँ पर हमें float रखना है, क्या रखना है, float float, यह बात आपको ध्यान देनी है, ठीक है यहाँ पर हमें क्या रखना है, float रखना है, तो यह float ले लिए आपने और इसे save कर देते हैं तो यह save कर देंगे, table 1 के यह नाम से save कर रहा हूं इसे, आप कोई और भी नाम चाहिए तो दे सकते हैं यहाँ पर primary की assign नहीं किये, तो primary की यहाँ पर assign हो जाएगी अप automatically, तो यहाँ आ चुका integer अब हमें इसे save कर लेना है, और यहाँ से close कर देना है, अब जब यहाँ आएंगे तो table 1 दिखाई पड़ जाएगा आपको यहाँ पर 1 लिखता हूं, और यहाँ पर decimal में values हमें, enter कर नहीं देखिए, decimal में enter कर पा रहे हैं या नहीं अभी तो हो गया, लेकिन आगे बढ़ते हैं ओ, अब तो decimal में भी values enter कर पा रहे हैं चलिए, फिर से यहाँ पर 2 देता हूं और यहाँ पर देता हूं 45.8 ठीक है, फिर यहाँ पर देता हूं 90.89 तो क्या यह support करेगा, बिल्कुल yes, support करेगा यह, ठीक है अब इसे close कर देता हूं, ठीक है अब हमें बनानी है query, तो query पर चलते है, query design पर आ जाते हैं ठीक है, और यहाँ से table को add कर वा लेते हैं, table को add कर वा लेने के बाद यहाँ पर id ले लेते हैं, अगर id की जरुवत होतो हो, अगर नहीं जरुवत है तो छोड़ देंगे, मैं फिलाल ले ही लेता हूं num1 कर दिया, num2 कर दिया, यहाँ पर calculate करना है, calculate करने के लिए same वही तरीका, double-tate quotes लगाईए num1 inverted quotes close और यहाँ पर कर देना है minus num2 ठीक है, subtraction कर वा रहा हूं मैं, आप addition भी कर वा सकते हैं minus num2, अच्छा, double-tate quotes लगाना मत भूलिएगा इसको थोड़ा width बढ़ा देता हूं, अच्छे से देखेगा यह, यह देखिए यह हो गया, double-tate quotes close open हुआ, close हो गया अब इसे save कर लिजे, तो यह save कर लिजे query 1 है, मैं इसे subt के नाम से save कर रहा हूं, यह save हो गया आप इसे close कर देता हूं और query को open करते हैं, यह जो query बनी हुए, यहाँ पर देख सकते हैं कि num1 minus num2 करके यहाँ पर आ रहा है यह देख लिजे आप, ठीक है, चुकि हमने नीचे कोई alias में नाम नहीं दिया था जिसके वज़ाद से यह इस तरह से आ रहा है ठीक है, अगर आप इसे right click करके और edit करेंगे, तो यहाँ पर अगर आप कोई नाम देते हैं, ठीक है जैसे माली जे मैंने नाम दे दिया subtraction यही नाम दे देता हूँ, तो यहाँ पर subtraction लिख के आएगा, तो यहाँ पर इसे save कर देता हूँ और अब यहाँ पर double click करके इसे open करता हूँ, तो यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर subtraction लिखा हुआ, आ रहा है अब कोई भी यहाँ पर number आप enter करिए ठीक है, यहाँ पर 2 भी enter करिएगा जैसे माली जे, यह 32 यहाँ पर कर दिया हमने और यहाँ पर माली जे 2 enter करा हमने 2, ठीक है, 2 ले लिया इसने 6 enter किया, ठीक है और फिर यहाँ पर आ गए, तो यहाँ पर इसका जो subtraction है, वो आ जाएगा आप, जो है decimal में भी values एंटर कर पाएंगे, और without decimal, यानि कि whole number भी enter करना हो, तो वो भी enter कर पाएंगे यहाँ पर दिखिए, 7, 7 77 enter किया हमने, और यहाँ पर 66.9 enter कर रहा हूँ तो इन दोनों का भी subtraction हो करके, आपके सामने आ चुका है, देख सकते आप, तो उमीद करता हूँ कि यह वीडियो से आपको काफी help मिलेगी Libra database को समझने में वीडियो पसंद आए तो इसे share करें, thank you for watching this video